हेलो एवरीवन, मैं Bipul sir English गुरु और फिर से आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel English with Bipul sir में। आज मैं ट्वेल्थ Bihar Board के बच्चों के लिए उनके स्टोरी ऑफ इंग्लिश बुक से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट question जो कि लगभग हर साल आपके ट्वेल्थ बोर्ड के एग्ज़ाम में पूछा गया है, उस question को लेके आया हूँ, डिस्कस कर रहा हूँ। और question है discuss English as a world language. हो सकता है वर्ल्ड लैंग्वेज की जगह पे ग्लोबल लैंग्वेज दिया हो या फिर इंटरनेशनल लैंग्वेज दिया हो, तो लगभग सब सेम है, तो कंफ्यूज नहीं करना है। तो चलिए बिना देर किए शुरू करें। तो question आपने क्लियर समझ लिया कि discuss English as an international language, as a world language, as a global language. यानी इसका अर्थ क्या हुआ कि इंग्लिश की चर्चा कीजिए किस रूप में, एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में। तो देखिए आप सबको मालूम है कि आज इंग्लिश वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा है ना, इसका यूज सबसे ज़्यादा होता है। तो क्या दिखा रहा है कि देखिए <clears throat> no doubt English is an international language. हम सबको मालूम है कि आज हमको कहीं से इस बात पे कोई शंका नहीं है, नो डाउट मतलब हम निसंदेह इंग्लिश एक इंटरनेशनल, एक अंतर्राष्ट्रीय भाषा है। There is hardly any country, hardly का मतलब क्या, शायद ही, कि शायद कोई ऐसा देश होगा where English is not use, जहाँ पे इंग्लिश का यूज़ नहीं होता है। It has a great literature, इसका जो साहित्य है वो काफ़ी समृद्ध है। है या ग्रेट का मतलब क्या है, समृद्ध है। एंड रिच वोकेबलरी, और इसका जो वोकेबलरी है यानी कि शब्दकोश है वो काफ़ी ज़्यादा है। आप सब ऐसे भी जानते हैं कि अगर सबसे ज़्यादा वर्ड्स की बात करें वो कहाँ पे है, इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर है, इसके बोरोइंग नेचर की वजह से। It works as a link language. देखिए लिंक लैंग्वेज, इंग्लिश को लिंक लैंग्वेज भी कहा जाता है। कारण क्या है कि ये डिफरेंट कम्युनिटीज़ को, डिफरेंट नेशंस को, सबको आपस में जोड़ती है, क्योंकि इंग्लिश आज वर्ल्ड की सबसे पॉपुलर भाषा है। It has become part and parcel of every one's. देखिए पार्ट एंड पार्सल एक फ्रेज है, इसका मतलब होता है अभिन्न अंग। मतलब इंग्लिश जो लैंग्वेज है आज हमारे जीवन की क्या बन गई, एक अभिन्न अंग बन गई है। मतलब बिना इंग्लिश के आप लाइफ में एक कदम चल नहीं सकते। चल नहीं सकते मतलब क्या कि लाइफ में किसी भी चीज़ में आपको आगे बढ़ना है, कहीं कोई जॉब करना है, आप स्टूडेंट हैं, हाउस वाइफ है, बिजनेसमैन है, सर्विस पर्सन है, हर जगह इंग्लिश का इंपॉर्टेंस है। विदाउट इंग्लिश आपके लिए बहुत टफ होगा। इसलिए कहा गया कि it has become part and parcel of everyone's life. This language has made its presence in the every walk of life. देखिए मतलब इस भाषा ने अपनी उपस्थिति को दर्ज करा दिया है एवरी वॉक ऑफ लाइफ, जीवन के हर एक क्षेत्र में। मैंने अभी कहा कि आप स्टूडेंट हैं, आप बिजनेसमैन हैं, आप सर्विसमैन हैं, आप हाउसवाइफ हैं, टीचर हैं, डॉक्टर है, कुछ भी है, इंग्लिश के बिना आपका काम आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। One cannot take a single step without it, मतलब आप एक सिंगल स्टेप इसके बिना नहीं ले सकते। मतलब क्या समझे कि अगर इंग्लिश नहीं आती तो आपके लिए बहुत मुश्किल होने वाला है।
It has become the language of learning, ये सीखने की भाषा बन गई है। कुछ भी सीखना, आप कंप्यूटर सीखने जाओ तो इंग्लिश चाहिए आपको, है ना। कोई प्रोफेशनल कोर्स करने जाओ इंग्लिश चाहिए आपको। तो इंग्लिश एक लर्निंग का भाषा बन गया है। कम्युनिकेशन, आपस में संचार करना है, डिफरेंट कम्युनिटी के लोग हैं, डिफरेंट नेशन के लोग हैं, कोई बाहर से आया हुआ है, अपने ही इंडिया के अंदर डिफरेंट डिफरेंट जो स्टेट्स हैं सबकी भाषा अलग है, वहाँ पे कम्युनिकेट करने के लिए इंग्लिश ही आपके पास सिंगल, अ, एक सेंस है वहाँ पे। ट्रेड है, ये व्यापार का भाषा है, साइंस विज्ञान का भाषा एंड मेनी मोर, और बहुत मतलब गिनती ही नहीं है। आप जहाँ जाओ वहाँ पे इंग्लिश ही चाहिए आपको। Since this language is geographically wide spread, देखिए जियोग्राफिकली वाइड स्प्रेड का मतलब क्या हुआ कि भाषा हर तरफ फैली हुई है, स्प्रेड का मतलब क्या, फैला हुआ है। And is understood by all communities, और हर कम्युनिटी के लोग इसको समझते हैं। It is the most popular language in the world, ये सबसे ज़्यादा पॉपुलर भाषा है पूरे दुनिया में और इसको लोग बोलते भी सबसे ज़्यादा है। इन सब कारणों से इंग्लिश बहुत पॉपुलर है और so English become a world language, इसलिए इंग्लिश क्या बन गई, आज वर्ल्ड लैंग्वेज बन चुकी है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट question है, इसको बहुत अच्छे से कीजिएगा। Thank you very much.